नमस्ते दोस्तों, तो आज फिर से मैं आ गई एक नए डेकोरेशन के साथ और ये फ्लेवर बिल्कुल अलग नहीं है। मुझे हर बार चॉकलेट केक की ऑर्डर्स आते हैं और किसी को ब्लैक फॉरेस्ट चाहिए, किसी को चॉकलेट गनाश वाली केक चाहिए, लेकिन चॉकलेट ही चाहिए। तो मैंने फ्लेवर तो नया नहीं लाया है इस बार। मैं कोशिश करूँगी कि मैं नए नए फ्लेवर्स लाऊं और जब भी मुझे घर के लिए जब केक बनाना होता है तो मैं नया फ्लेवर ही ट्राई करती हूँ ताकि मैं आप लोग के साथ उसकी वीडियो शेयर कर सकूँ। तो आज का जो मेरा केक है ब्लैक फॉरेस्ट का वन के जी का है और इसके लिए आप देख सकते हैं कि मैंने सात इंच का केक टिन लिया है और थोड़ा सा जब मैं इस केक के पीस कट कर रही थी तीन लेयर में तो थोड़ा सा तिरछा कट गया था मेरा केक, तो मैंने थोड़ा सा साइड से इसे निकाला जो भी ऊपर वाला पार्ट था ताकि मैं उसको ज्वाइंट करके लेयरिंग कर सकूँ। तो इस तरह से आप भी अपने लेयर्स को अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कट जाता है तो उसे आप ठीक कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपका अगर थोड़ा तिरछा कट गया तो उसे वैसे ही छोड़ना है। तो आपकी मर्ज़ी है, आप सीधा करें या फिर वैसे ही लगा भी सकते हैं क्रीम। लेकिन जब आप केक की लेयर कट करेंगे तो थोड़ा सा वो ऊपर नीचे दिखेगा, हालाँकि उतना पता नहीं चलता है। और जब भी आप नॉर्मल वुडन वाली नाइफ से कट करते हैं केक को तो वैसे ही थोड़ा सा अंदर का लेयर्स अच्छे से नहीं दिखता है। और जब आप शार्प किसी नाइफ से कट करेंगे अपने केक को तो काफ़ी वो अच्छे लेयर्स उसके दिखते हैं। और आज का जो केक है वो फर्स्ट टाइम मुझसे केक लेकर जा रही हैं। वो मेरी सोसाइटी में ही रहती हैं और उन्होंने फर्स्ट टाइम मुझे Order दिया और जब मैंने उनको केक की फ़ोटो भेजी तो वो थोड़ा-सा उनके मन में क्वेश्चन मार्क था कि ये ब्लैक फॉरेस्ट ही है या कोई और है। उन्होंने मुझसे पूछा ये बात, तो मैंने उनको बताया कि आपने मुझे बोला था कि मेरी एनिवर्सरी है, तो इसलिए मैंने इस केक की डिज़ाइन जो है एनिवर्सरी के हिसाब से रखी है। तब उन्होंने ओके बोला और मैं थोड़ा-सा टेंस में हो गई थी इस बात को सुन के कि पता नहीं उनको पसंद आएगा नहीं आएगा ये केक। लेकिन उन मैं सोच रही थी कि उनसे फीडबैक मांगूं कि नहीं मांगूं, क्या करूं, लेकिन उन्होंने खुद ही रिव्यू दिया और उनको ये फ्लेवर बहुत पसंद आया, उनको केक बहुत पसंद आया। मुझे जब अच्छे रिव्यू मिलते हैं, जेन्युइन फीडबैक मिलते हैं तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है और जो भी मुझे फीडबैक मिलेगा मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ताकि आप भी इससे सीख सकें कि आप अपने केक का फ्लेवर कैसे अच्छा करें। अगर मैं कुछ ख़राब भी बनाती हूँ, जैसे अगर मेरे क्लाइंट को पसंद नहीं आता है फ्लेवर, तो मैं वो भी बताऊँगी आपको। तो जब भी मुझसे कोई ब्लैक फॉरेस्ट केक की डिमांड करता है तो मैं हर बार इसी तरीके से बनाती हूँ। आपने मेरी अगर पिछले की वीडियोस देखी होगी तो आपको पता होगा कि मैं ब्लैक फॉरेस्ट केक इसी तरीके से बनाती हूँ और लोगों को काफ़ी पसंद भी आता है। तो इसलिए मैं इसको चेंज नहीं करना चाहती। और जब भी मुझसे कोई चॉकलेट केक की डिमांड करता है कि हमें चॉकलेट केक चाहिए, तो मैं अपने क्रीम में थोड़ा-सा चॉकलेट गनाश या फिर चॉकलेट सिरप ऐड करती हूँ ताकि वो चॉकलेटी टेस्ट आए। और जैसे-जैसे कस्टमर की डिमांड जिस तरीके से होती है, मैं उस तरीके से थोड़ा-थोड़ा चेंजेस करती रहती हूँ। अगर किसी को और ज़्यादा चॉकलेटी चाहिए होता है तो मैं चॉकलेट गनाश बनाती हूँ, फिर उसके बाद अपने क्रीम में ऐड करती हूँ। और एक मैंने और केक बनाया है, उसकी वीडियो बहुत जल्द आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मैंने उसमें चॉकलेट मूस का यूज़ किया है और काफ़ी टेस्टी बना था और उनका वो दूसरा Order था दो हफ्ते के अंदर। और जब इस तरह के फीडबैक्स आते हैं और क्लाइंट बार-बार लेके केक जाते हैं तो ये तो तय है कि आपका केक सच में उनको पसंद आया और तभी वो आपको Order दे रहे हैं। और इससे बड़ी खुशी और क्या हो सकती है। और ऐसे बहुत सारे मेरे कस्टमर्स हैं जो साल एक साल हो गया वो बार-बार मुझे ही Order देते हैं, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है ये जान के। और अगर आप ऑर्डर्स लेने की सोच रहे हैं और आप मेरी वीडियोस देख रहे हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको मैं जिस तरीके से हेल्प कर सकूँ। अगर छोटी-छोटी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, टिप्स और ट्रिक्स में वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ताकि आपको काफ़ी हेल्प हो। क्योंकि जब मैंने भी केक बनाने की शुरुआत की थी तो मुझे भी काफ़ी दिक्कतें होती थी और जब भी मुझे कोई क्लाइंट डिज़ाइन भेजता था फिर फुट केक की, तो मुझे थोड़ा-सा सोचती थी मैं कि शायद मैं वैसा बना पाऊँगी, नहीं बना पाऊँगी। तो उस तरीके से ही मैं अपने कस्टमर के साथ डील करती थी। मैं हमेशा उनको बोलती थी कि मैं हंड्रेड परसेंट नहीं गारंटी दे सकती कि एज़ इट इज़ बनेगा, और आज भी ये चीज़ मैं हमेशा अपने क्लाइंट को बताती हूँ ताकि उनको ये ना लगे बाद में कि जैसा हमने कहा था वैसा नहीं बना है। तो इसलिए शुरुआत में ही आप उनको बता दें कि जैसा पिक्चर में है हंड्रेड परसेंट बनाना इम्पॉसिबल सा होता है, क्योंकि कई बार कैमरे का इफ़ेक्ट होता है, कई बार फ़ोटो कैमरा इतना अच्छा होता है कि बहुत अच्छी फ़ोटो आती है। तो ज़रूरी नहीं है कि आप जो फ़ोटो देख रहे हैं बिल्कुल वैसा ही आप एज़ इट इज़ केक बनाएं, क्योंकि जब आप खुद भी किसी एक डिज़ाइन को दो बार बनाएंगे, तीन बार बनाएंगे तो थोड़े-थोड़े उसमें चेंजेस ज़रूर रहेंगे, हंड्रेड परसेंट आप कॉपी नहीं कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप क्लाइंट को शुरू से ही क्लियर करके रखें, क्योंकि मेरे पास एक और Order ऐसा आया, उन्होंने मुझे एक कप <laughs> ड्रेस दिया बच्ची का और बोला कि मुझे ऐसा ही कलर का केक का कलर चाहिए। तो मैंने उनको बोला कि मैं पूरी कोशिश करूँगी लेकिन हंड्रेड परसेंट की गारंटी मैं नहीं दे सकती, क्योंकि क्रीम में वो कलर लाना थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है और कपड़े में जो कलर होता है वो अलग होता है। तो इस तरीके से आप भी जब डील करते हैं अपने कस्टमर से तो उनको ये चीज़ ज़रूर से ज़रूर बताएँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि मैं किस तरीके से क्रीम लगा रही हूँ और, और जो मेरी वीडियो देख रहे हैं वो ऑर्डर्स लेते हैं केक की, तो वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे सच में बहुत अच्छा लगेगा ये जानकर कि आप भी ऑर्डर्स लेते हैं और कंप्लीट करते हैं। और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर आप अपने केक की डिज़ाइंस भेज सकते हैं और कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो मैं वो भी आप लोग के साथ ज़रूर उसे सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूँ। बस यहाँ पर मैंने अपने पैलेट नाइफ से इसे अच्छे से स्मज किया है और साइड में मैंने छोड़ दिया है क्योंकि मैं यहाँ पर दूसरी डिज़ाइन बनाऊंगी। और एम वन नोज़ल से सच में बहुत ही अच्छी डिज़ाइन बनती है। आप जस्ट इसे रोटेट करते जाना है। और आज मैंने अपने क्रीम में लिक्विड कलर ही भरा है, मैंने इसमें जेल कलर नहीं भरा है और ये भी काफ़ी अच्छा कलर इससे आता है। तो आप वाटर कलर भी यूज़ कर सकते हैं। मैं जेल कलर इसलिए रखती हूँ क्योंकि अगर आप जेल कलर रखते हैं तो उससे क्या होता है कि हम चॉकलेट में भी यूज़ कर सकते हैं और फॉन्डेंट में भी यूज़ कर सकते हैं। तो इससे हमारा जो है एक्स्ट्रा खर्च हमारा नहीं होता है क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऑर्डर्स नहीं होते हैं कि हम लिक्विड कलर भी रखें और जेल कलर भी रखें। तो थोड़ा-सा हमें ऐसा, मुझे ऐसा लगता है कि कहीं एक्सपायरी <laughs> मत हो जाए और मेरा वेस्ट मत हो जाए, तो इसलिए मैं मोस्टली जेल कलर ही रखती हूँ। अगर आपके पास बहुत ऑर्डर्स आते हैं तो आप लिक्विड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं और जेल कलर भी रख सकते हैं। तो बस आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर रोजेट बना दिए हैं और यहाँ पर मैंने स्टार वाले नोज़ल से कुछ स्टार्स भी बना दिए हैं। और बस उसके बाद मैं यहाँ पर लीव्स भी थोड़े बहुत बनाऊंगी और उसके बाद थोड़े से गोल्डन बॉल्स भी इस पर डालूंगी। और ये मैंने, आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर कैप्सूल वाला ये लेकर जस्ट तुरंत मैं इसे आई थी एक दिन पहले ही और मुझे काफ़ी अच्छा लगता था। मुझे बहुत दिन से मन था कि मैं इस कैप्सूल वाले स्प्रिंकल से डेकोरेट करूँ अपने केक को। तो आज लकीली मुझे मिल गया शॉप में, तो मैं लेकर आई हूँ। और यहाँ पर बीच में मैं लिख दूँगी जिनका ये केक है। तो ये रहा केक का फाइनल लुक और मुझे पूरी उम्मीद है कि आज की आपको डेकोरेशन काफ़ी पसंद आई होगी। तो ऐसी ढेर सारी इन्फॉर्मेशन के साथ मैं आप लोग के लिए वीडियोस लाती रहूँगी। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, कुछ नया करने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।